नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं Stock Market Millionaire की सीरीज में। फ्रेंड्स, इस सीरीज़ की फर्स्ट वीडियो में हमने बहुत सारी टर्म पर बात की थी। जैसे हमने बात की थी कि कंपनी कैपिटल कैसे रेज करती है, कंपनी IPO कैसे लेकर आती है, IPO लाने के बाद वो शेयर किस तरह से Stock Exchange में लिस्ट होता है, NSE, BSE, Nifty, Sensex, एक कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन कैसे कैलकुलेट करते हैं, Demat Account क्या है, Trading Account क्या है, कैसे वो आपके बैंक अकाउंट से लिंक होता है और ट्रेड करते समय हम कैसे शेयर खरीदते बेचते हैं, एक शेयर का प्राइस कैसे कैलकुलेट किया जाता है और साथ ही साथ एक रिटेल ट्रेडर, रिटेल इन्वेस्टर या फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में क्या डिफरेंस होता है और कैसे वो एक कंपनी के शेयर को मैनिपुलेट कर सकते हैं। आज की सीरीज में हम बात करेंगे ऐसे पांच प्रश्नों की जो एक Beginner को अपने आप से पूछने चाहिए जब वो इन्वेस्टिंग शुरू करता है। तो फ्रेंड्स, एज ए Beginner मेरा पहला प्रश्न होना चाहिए, is investing in stock market risky? क्या Stock Market में निवेश करना रिस्की है? तो मेरा जवाब है हाँ भी और नहीं भी। हाँ कैसे? If you start investing without basic knowledge और on the recommendation of other और without research, then it will be a risky. अगर आप Stock Market में बिना बेसिक इंफॉर्मेशन के, बिना बेसिक नॉलेज के इन्वेस्ट करते हैं या किसी दूसरे के रिकमेंडेशन पर निवेश करते हैं और वो भी बिना किसी तरह की रिसर्च किए, तो ये सच में बहुत रिस्की है। और मेरा जवाब है नहीं। अगर आप बेसिक नॉलेज को ग्रैब करते हैं और उसके बाद इन्वेस्ट करना शुरू करते हैं और ठीक तरीके से इन्वेस्टिंग की टिप्स को फॉलो करते हैं तो आप अच्छे से Stock Market में पैसा बना सकते हैं। यह आपके लिए बिल्कुल भी रिस्की होने वाला नहीं है। अगला जो प्रश्न होना चाहिए एक Beginner का, वो होना चाहिए how much return I can expect, मैं कितना रिटर्न इसमें कमा सकता हूं। तो यहाँ पर ना इन्वेस्टमेंट के रिटर्न के बारे में समझना बहुत ज़रूरी है। अगर आप पैसा बैंक के सेविंग अकाउंट में डालते हैं तो आपको चार से साढ़े पाँच परसेंट का रिटर्न आता है। मतलब सेविंग अकाउंट जो आपको इंटरेस्ट देता है वो चार से साढ़े पाँच परसेंट का देता है। अगर वही पैसा आप एफडी में डालते हैं तो आपको मिलने वाला जो रिटर्न होता है वो सात से आठ परसेंट का है। लेकिन अगर हम long term investing in share market की बात करते हैं तो अट्ठारह से बीस परसेंट का रिटर्न लेना बहुत आसान है। ज़रूरत है तो केवल बेसिक नॉलेज को ग्रैब करने की और उसकी सही स्ट्रेटेजी बना के इन्वेस्टिंग में इंप्लीमेंट करने की। अगला तीसरा प्रश्न जो आपका होना चाहिए वो होना चाहिए when and with how much investment I can start investing और ट्रेडिंग। मतलब कब और कितने पैसे में मैं इन्वेस्टिंग और ट्रेडिंग शुरू कर सकता हूं। तो ध्यान रखिए, Investing तो आप जितनी कम उम्र में शुरू कर देंगे, जितना जल्दी आप शुरू करेंगे, उतना ज़्यादा आपको मिलने वाला प्रॉफिट होगा, क्योंकि यहाँ पर पावर ऑफ कंपाउंड इंटरेस्ट काम करती है। मतलब शुरुआत के कुछ सालों में आपको मिलने वाला जो प्रॉफिट होगा ना, वो बहुत ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन जैसे जैसे समय आगे बढ़ता जाएगा, जैसे जैसे उसकी कंपाउंड इंटरेस्ट जुड़ती जाएगी, कंपाउंड बेनिफिट आपको मिलता जाएगा, तो आपका वो पैसा बहुत तेज़ी से बढ़ना शुरू होगा। और दूसरी बात जो है, मुझे कितना इन्वेस्ट करना चाहिए वो इस बात पर डिपेंड करता है आपकी इनकम क्या है। आप अपनी इनकम का 20% ज़रूर इन्वेस्ट करें, क्योंकि 20% इन्वेस्ट एक ऐसा इन्वेस्टमेंट है जिस पर आपको कोई बहुत बड़ा रिस्क नहीं होता। मतलब अगर आपका पैसा किसी भी तरीके से डूब जाता है या आप उसको गेन नहीं कर पाते, उसको ग्रो नहीं कर पाते, तो आप बहुत बड़ा रिस्क नहीं ले रहे होते हैं। या आपके पास अगर सेविंग है तो उस सेविंग में वो सेविंग का अमाउंट जिस पर आप रिस्क लेने के लिए तैयार हैं, जिसके बढ़ने या घटने से आपके ऊपर कोई विशेष प्रभाव नहीं पड़ेगा, और यदि आपको लॉस भी हो जाए तो भी आप उसको आसानी से बियर कर सकते हैं बिना किसी रिस्क के। इतना अमाउंट आपको Stock Market में इन्वेस्ट करना है जब आप एक Beginner की तरह से इन्वेस्टिंग शुरू कर रहे हो। फ्रेंड्स, अगला प्रश्न जो एक Beginner का होता है वो होता है why stock market is known as सट्टा बाजार या गैम्बलिंग। Stock Market को सट्टा बाजार या गैम्बलिंग क्यों कहते हैं? तो यहाँ दो बातें समझना बहुत ज़रूरी है कि stock market is not a gambling, लेकिन प्रॉब्लम क्या है, 95% of the mass is donating to 5% of class. ये बात मैंने पिछली क्लास में अच्छे से एक्सप्लेन की थी। मैं आपको बता देता हूं कि लोग जब शेयर बाजार में इन्वेस्टमेंट करना शुरू करते हैं ना, जो Beginner होते हैं, उनकी बहुत सारी रिक्वायरमेंट्स होती हैं, उनके बहुत सारे ड्रीम होते हैं जिन पर वो काम करते हैं। लोग ज़्यादा हाई रिटर्न एक्सपेक्ट करते हैं, उनको लगता है कि Stock Market की अगर बात करते हैं तो बहुत बड़ा प्रॉफिट वॉल्यूम वो एकदम कमा लेंगे। और दूसरी बात, वो अपने पेशेंस लूज कर जाते हैं जब उनके शेयर की वैल्यू बढ़ने लगती है। फाइन। और तीसरी महत्वपूर्ण बात, ज़्यादा हाई रिटर्न लेने की महत्वाकांक्षा के चलते लोग ज़्यादा रिस्क लेना शुरू कर देते हैं, और कई बार जब हम ज़्यादा रिस्क लेते हैं तो वहाँ हमारे पैसे के डूबने के चांसेस भी बहुत ज़्यादा होते हैं। इसीलिए जो 95% मास है ना, वो हमेशा कहता है कि investing in stock market is equal to gambling. हम एक तरह से जुआ खेल रहे हैं, इसको सट्टा बाजार कहते हैं, लेकिन वास्तविकता में ऐसा नहीं है। फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन और बड़े इन्वेस्टर्स कभी भी इसको सट्टा बाजार के रूप में नहीं देखते, वो राइट इन्वेस्टिंग के मेथड को फॉलो करते हैं और अपने हमेशा इन्वेस्टिंग अमाउंट को ग्रो करते हैं। और पांचवा प्रश्न, from where I can learn about stock market, मैं Stock Market के बारे में कहां से सीखूं? तो फ्रेंड्स, हमने आपके लिए सीरीज शुरू की है Stock Market Millionaire, जिसमें हम बेसिक से लेके एडवांस लेवल तक सब कुछ आपको सिखाने वाले हैं। लेकिन क्या होता है, एक Beginner के मन में ना एक जुनून होता है कि मुझे बहुत जल्दी सारी चीज़ें सीखनी है, मुझे बहुत तेज़ी से इन्वेस्टिंग करनी है और अपनी छोटी सी कैपिटल को ना करोड़ों रुपए बना देना है। ये जो आपके मन में महत्वाकांक्षा होती है ना, ये रखना बहुत अच्छी बात है, लेकिन बिना राइट नॉलेज के और बिना राइट स्ट्रेटेजी के आप अपनी कैपिटल को कभी भी ग्रो नहीं कर पाएंगे। दूसरी बात, किसी भी चीज़ को सीखने के लिए ना उसका प्रैक्टिकल करना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए आप इन्वेस्टिंग शुरू करें और धीरे-धीरे जब आप इन्वेस्टिंग करेंगे तो आपको बताएंगे कि किस तरह से आप अपनी कैपिटल को बिना रिस्क के आसानी से ग्रो कर सकते हैं और प्रैक्टिस करते करते आप बिगनर से एडवांस लेवल तक पहुंचेंगे और एक्सपर्ट के रूप में एक दिन आप भी करोड़ों रुपए Stock Market में बनाएंगे। फ्रेंड्स, पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किसी भी कंपनी की मार्केट कैपिटलाइजेशन कैसे कैलकुलेट करते हैं और मार्केट कैपिटलाइजेशन को कैलकुलेट करने के लिए हमें देखना है उस कंपनी के नंबर ऑफ शेयर, जो टोटल शेयर हैं वो कितने हैं और मार्केट प्राइस पर शेयर कितना है। तो मार्केट प्राइस पर शेयर को नंबर ऑफ शेयर से मल्टीप्लाई करेंगे तो मार्केट कैपिटलाइजेशन आ जाएगा। अब मैं आपको दो कंपनी के नाम बताता हूँ, उनके शेयर की वैल्यू बताता हूँ। उनकी शेयर की वैल्यू को देखकर ये मत समझिएगा कि कौन सी कंपनी छोटी है या बड़ी, कौन सी कंपनी छोटी या बड़ी है इसका पता लगेगा आपको उसकी मार्केट कैपिटलाइजेशन कैलकुलेट करके। तो एमआरएफ का जो शेयर है वो है बयासी हज़ार चार सौ अट्ठावन रुपये का आज की रेट में, मतलब eighty two thousand four hundred fifty eight rupee का शेयर है, फाइन। और जो विप्रो का शेयर है वो पाँच सौ दस रुपये का है, फाइव वन ज़ीरो का वो शेयर है। दोनों कंपनी के शेयर में आप देखेंगे तो एक लगभग बयासी हज़ार पाँच सौ का है और एक लगभग पाँच सौ दस रुपये का है। इससे देखने में तो लगेगा कि एमआरएफ बड़ी कंपनी है या विप्रो छोटी कंपनी है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बताओ कि किसका मार्केट कैपिटलाइजेशन बड़ा है और दोनों में से कौन सी कंपनी बड़ी है। और इस सीरीज से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है या जो आपने आज सीखा है उससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें, उसका जवाब हम बहुत जल्दी देंगे। इस सीरीज़ को पूरा ध्यान से देखें, तभी आप Share Market के बारे में सब कुछ सीख पाएंगे और समझ पाएंगे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।